45 वे दिन धेर हुई सनी दियोल की गदर टू लेकिन तारा सिंग अभी भी बने हुए है विक्रम राथोड के रास्ते का सबसे बड़ा कांटा बॉक्स ओफिस के लिए दो महीने काफी अच्छे देहें अगस्त और सितंबर में रिलीज हुई फिल्मों से भ्यांकर चांदी हुई हालाएं कि कई मूवीज आई लेकिन तहलका जिसने मचाया वो है गदर टू और जवान जहां गदर टू साथमें हफते यानी की 45-46 दिन हाफते दिकी वहीं जवान ने 18 दिन और तीसरे रविवार में ही करदा उड़ा दिया लेकिन ताया सिंग की गड़ी का बॉक्स ओफिस पर ब्रेक नहीं लग राएं 11 अगस्त को सिनेमा घरों में गदर टू रूलीज हुई इस फिल्म को थेटर में लगे हुए 46 दिन हो चुके हैं और अब ये जवान के रास्ते का सिबसे बड़ा कांटा बन गई है क्योंकि बॉक्स ओफिस पर गदर टू ने सोमवार को अच्छा खासा कलेक्शन किया है जी हाँ, 45 दिन रविवार को घरेलू बॉक्स ओफिस यानि कि डुमेस्टिक बॉक्स ओफिस पर 65 लाग का सिंगल डे बिजनस करने वाली इस फिल्म ने सोमवार को सिंगल डे पर 25 लाग रुपे का बिजनस किया है गदर टू ने अब तक डुमेस्टिक बॉक्स ओफिस पर 530.79 करोड का नेट कलेक्शन किया जबकि ग्रॉस ये फिल्म 617.75 करोड कमा चुकी है ओवर्सीज कमाई की बात करें तो गदर टू ने 55.54 करोड की कमाई कर ली है गदर टू इंडिया में भले ही जवान के रास्ते का सबसे बड़ा कांटा बनी हो लेकिन वर्ल्ड वाल्ड किंग खान की फिल्म ने सनी दियोल की फिल्म को काफी पीछे छोड़ दिया है शारू खान के फिल्म जवान के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की बात करें तो सैक निल की रिपोर्ट के मताबिक इसने 530.83 करोड का ने कलेक्शन किया है वहीं तीसरे रविवार को सिर्फ देखे तो इस दिन उसने करीब 15 करोड रुपे कमाई वैसे अब तो शारू खान गदर टू को पीछे छोड़ते हुए अपनी ही फिल्म पठान का रिकोर्ड तोड़ने में लगे है हाना कि वो दिन दूर नहीं है जब ये मूवी वर्ल्ड वाल्ड 25 जन्वरी को आई पठान को भी पच्छाट देगी क्योंकि सनी दियोल ने जस तरह से बॉक्स ओफिस पर हुंकार भरी थी उस पर शारू खान ने तो पानी फेर दिया है और अब वो कहीं आगे निकल गए है जितना सनी दियोल ने 45 दिन में कमाया है उससे ज्यादा तो 18 दिन में ही शारू खान ने अपनी जोली भर ली है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ये बताईए कि आपको गदर टू, जवान और पठान में से कौन सी फिल्म सबसे ज़ादा अच्छी लगी और एक्साइटिंग लगी जसे देखकर आपको लगा कि हाँ हमारे पैसे वर सूथ हुए है अपनी राय बताना हमें कमेंट सेक्शन में बिल्कुल ना भूलेगा और तमाम ऐसे और जानकारे के लिए चैनल के साथ बने रहेगा